नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मेरे यूट्यूब चैनल BRD SCIENCE में आपका स्वागत है। दोस्तों, Biology से रिलेटेड टॉपिक वाइज महत्वपूर्ण प्रश्नों की इस श्रृंखला में आज हम एक नए टॉपिक पेशी और कंकाल तंत्र से जुड़े कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों बने रहना वीडियो के अंत तक। अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल BRD SCIENCE को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों करते हैं स्टार्ट। पहला क्वेश्चन दोस्तों, ये सारे प्रश्न पिछली भर्ती परीक्षाओं में पूछे गए हैं और पूछे जाने की पूरी संभावना है, इसलिए दोस्तों सारे प्रश्नों को बड़े ध्यान से बड़े ध्यान से देखना और समझना, इनसे बाहर एक भी प्रश्न देखने को नहीं मिलेगा। तो देखते हैं पहला प्रश्न, शरीर में सबसे शक्तिशाली पेशी पाई जाती है भुजा में, जांघ में, जबड़े में या हृदय में? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा जबड़े में। जबड़े में शरीर की सबसे शक्तिशाली पेशी पाई जाती है, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, बाह्यकर्ण का कठोर लचीला भाग किसका बना होता है? बाह्यकर्ण की बात करें तो उसका कठोर जो लचीला भाग होता है वो किसका बना होता है? कंडरा का, अस्थि का, उपास्थि का या स्नायु का? तो दोस्तों बाह्यकर्ण का कठोर लचीला भाग उपास्थि का बना होता है, ध्यान रखना दोस्तों। सारे प्रश्न अति महत्वपूर्ण होने वाले हैं और पिछली भर्ती परीक्षाओं में पूछे गए हैं और आगे भी पूरी संभावना है पूछे जाने की, तो बने रहना वीडियो के अंत तक। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, खरगोश तथा मनुष्य में सबसे छोटी अस्थि कौन सी होती है? मेलियस, इनकस, स्टेपीज या पटेला? तो दोस्तों खरगोश और मनुष्य में सबसे छोटी अस्थि होती है स्टेपीज। स्टेपीज, इनकस और मेलियस ये तीनों कान में पाई जाने वाली अस्थियां हैं दोस्तों। इनमें सबसे छोटी अस्थि, पूरे शरीर की सबसे छोटी अस्थि होती है स्टेपीज, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मानव शरीर की सबसे बड़ी अस्थि कौन सी है? स्टेपीज, फीमर, कशेरुक या कपाल हड्डी? तो दोस्तों स्टेपीज मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थि है, जबकि फीमर मानव शरीर की सबसे बड़ी अस्थि है जो कि जांघ में पाई जाती है। ध्यान रखना दोस्तों, इंपॉर्टेंट कर लेना, बहुत बार ये एग्जाम में पूछा गया है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी अस्थि फीमर है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या सर्वाधिक होती है? अंगुलियों में, मस्तिष्क में, वक्ष में या कशेरुकाओं में? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा कशेरुकाओं में। दोस्तों कशेरुकाओं में तैंतीस हड्डियां पाई जाती है, तैंतीस अस्थियां पाई जाती है, सर्वाधिक संख्या कशेरुकाओं में होती है अस्थियों की, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मानव शरीर में फेशियल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? पाँच, पंद्रह, चौदह या सत्रह? तो दोस्तों फेशियल हड्डियों की संख्या की बात करें, फेशियल हड्डियों की संख्या की बात करें तो हो जाती है चौदह, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मांसपेशियों में किस तत्व के पर्याप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता है? फैटी एसिड, ग्लाइकोजन, एमिनो अम्ल या बायोटीन? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन मांसपेशियों में पर्याप्त मात्रा में होने के कारण खिलाड़ियों को देर तक थकान महसूस नहीं होती है। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नवजात शिशु में कितनी हड्डियां होती है? 206, 306, 639 या 300? तो दोस्तों नवजात शिशु में हड्डियों की बात करें तो 300 हड्डियां होती है नवजात शिशु में, जबकि वयस्क की बात करें तो उनमें हो जाती है 206। ये भी कई बार पूछा गया है दोस्तों, ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। प्रत्यास्थ ऊतक जो हड्डियों को एक साथ पकड़े रहते हैं उन्हें क्या कहते हैं? स्नायु, तंतुमय ऊतक, फाइब्रिन या मांसपेशीय ऊतक? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा स्नायु। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मनुष्य का अंगूठा बाकी मनुष्य का अंगूठा बाकी अंगुलियों की अपेक्षा अधिक स्वतंत्रता से गति करता है क्योंकि इसमें उपस्थित होता है धुराग्र संधि, ग्लाइडिंग संधि, हिंज संधि या सेडल संधि। तो दोस्तों अंगूठे में सेडल संधि होती है जिसके कारण वह बाकी अंगुलियों की अपेक्षा स्वतंत्रता से गति करता है। तो दोस्तों अंगूठे में कौन सी संधि हो जाएगी? सेडल संधि। ध्यान रखना दोस्तों, संधियों पर बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है और इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा एग्जाम में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा पेशीय विकार वंशागत है? बोटुलिज्म, अपतानिका, पेशीय दुष्पोषण या मिस्थेनिया ग्रेविस? तो दोस्तों पेशीय विकार जो वंशागत है, पेशीय दुष्पोषण, पेशीय दुष्पोषण एक ऐसा पेशीय विकार है जो वंशागत होता है। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। एटलस और एक्सिस के बीच का जोड़ किस प्रकार का होता है? रेशीय जोड़, उपास्थिमय जोड़, साइनोवियल जोड़ या सेडल जोड़? तो दोस्तों एटलस और एक्सिस के बीच का जोड़ साइनोवियल जोड़ कहलाता है। ध्यान रखना दोस्तों, एटलस और एक्सिस के बीच का जोड़ साइनोवियल जोड़ होता है। ध्यान रखना दोस्तों, कंफ्यूज नहीं होना, उपास्थिमय जोड़ नहीं होगा इसमें, इसमें होगा साइनोवियल जोड़ एटलस और एक्सिस के बीच में होता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य कंकाल तंत्र का नहीं है? हमें कंकाल तंत्र का कार्य नहीं है उस कथन का चयन करना है दोस्तों। देखते हैं, खनिजों का भंडारण, देह ऊष्मा का उत्पादन, संचलन या रक्ताणुओं का उत्पादन। तो दोस्तों कंकाल तंत्र का कार्य है देह ऊष्मा का उत्पादन करना नहीं है। देह ऊष्मा का उत्पादन करना कंकाल तंत्र का कार्य नहीं है दोस्तों, ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। निम्नलिखित में से किस संधि में किसी भी प्रकार की गति नहीं होती है? उपास्थिल संधि, साइनोवियल संधि, रेशेदार संधि या कंदुक खलिका संधि? तो दोस्तों रेशेदार संधि में किसी भी प्रकार की गति नहीं होती है। रेशेदार संधि कपाल में पाई जाती है। ध्यान रखना दोस्तों, कपाल में पाई जाने वाली संधि होती है रेशेदार संधि, जिसमें किसी भी प्रकार की गति नहीं होती है। जबकि उपास्थिल संधि होती है ना, उसमें थोड़ी बहुत गति होती रहती है, जैसे कि उपास्थिल संधि होती है कशेरुकाओं के मध्य। ध्यान रखना दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना, संधि पर कई बार प्रश्न पूछा गया और पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। कंकाल तंत्र से संबंधित संधियों, कंकाल तंत्र में यदि संधियों की बात करें तो इनमें प्रश्न पक्का पूछा जाता है। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। कोहनी संधि किस प्रकार की संधि का उदाहरण है? कंदुखलिका संधि, दुराग्र संधि, हिंज संधि या विसर्पण संधि। तो दोस्तों कोहनी संधि हिंज संधि का उदाहरण है। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मानव में कितनी जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं पाई जाती है? चौबीस, दस, पंद्रह या बारह। तो दोस्तों मानव में बारह जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं पाई जाती है। ये भी ध्यान रखना दोस्तों, कई बार पूछा जाता है एग्जाम में, बारह जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं मानव में पाई जाती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। सार्कोमियर का क्या होता है? सो दोस्तों सार्कोमियर क्या होता है? दो एच रेखाओं के मध्य का भाग, दो ए रेखाओं के मध्य का भाग, दो आई रेखाओं के मध्य का भाग या दो जेड रेखाओं के मध्य का भाग। तो दोस्तों सार्कोमियर होता है दो जेड रेखाओं के मध्य का भाग। दो जेड रेखाओं के मध्य का भाग कहलाता है सार्कोमियर। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। दीर्घकालीन स्वप्रतिरक्षा विकार जो तंत्रिका पेशीय संधि को प्रभावित करता है और जिसके कारण कंकाल पेशी में कमजोरी तथा पक्षाघात होता है कहलाता है। गाउट, संधिशोथ, पेशीय दुष्पोषण, मिस्थेनिया ग्रेविस। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा मिस्थेनिया ग्रेविस। ध्यान रखना दोस्तों, मिस्थेनिया ग्रेविस। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। हमारे पादों, जबड़ों तथा जिह्वा की गति के लिए आवश्यक है पक्ष्माभी गति, अमीबीय गति, पेशीय गति या कशाभिक गति। तो दोस्तों हमारे पादों, जबड़ों तथा जिह्वा के लिए पेशीय गति आवश्यक होती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। अंतरंग पेशियों को कहते हैं चिकनी पेशियां, अरेखित पेशियां, अनैच्छिक पेशियां या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों अंतरंग पेशियों को उपरोक्त सभी के नाम से जाना जाता है। अंतरंग पेशियों को चिकनी पेशियां, अरेखित पेशियां या अनैच्छिक पेशियां भी कहते हैं। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। पेशीय तंतुओं का रेखित विन्यास किसके कारण होता है? Actin protein, myosin protein, A और बी या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों पेशीय तंतुओं का रेखित विन्यास इन दोनों प्रोटीनों की वजह से होता है। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। एफ एक्टिन किसका बहुलक होता है? जी एक्टिन आणविक का, जी एक्टिन गोलाकार का, जी एक्टिन मेरोमाइसिन का या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जी एक्टिन गोलाकार का एफ एक्टिन बहुलक होता है। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
एक्टिन योजी स्थल उपस्थित होता है ट्रोपोनिन, ट्रोपोमायोसिन, मेरोमायोसिन, ए और बी। तो दोस्तों एक्टिन योजी स्थल पर उपस्थित होता है मेरोमायोसिन। ध्यान रखना दोस्तों, मेरोमायोसिन एक्टिन योजी स्थल पर उपस्थित होता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। पेशीय संकुचन की क्रियाविधि को किस सिद्धांत के द्वारा समझा जा सकता है? भौतिक तंतु सिद्धांत, रासायनिक तंतु सिद्धांत, विसर्पी तंतु सिद्धांत या जंपिंग तंतु सिद्धांत। तो दोस्तों पेशीय संकुचन की क्रियाविधि को विसर्पी तंतु सिद्धांत के द्वारा समझा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, ये पूछा गया एग्जाम में। और विसर्पी तंतु सिद्धांत किसने दिया था? यह दिया था हक्सले ने। किसने दिया था दोस्तों? हक्सले ने विसर्पी तंतु सिद्धांत दिया था, जो कि पेशीय संकुचन की क्रियाविधि को समझाता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मानव में कुल हड्डियां होती है छह सौ उनचालीस, एक सौ अट्ठानवे, दो सौ छः या दो सौ आठ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा दो सौ छः। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। एक केंद्रकीय और शाखित पेशियां तंतु पाए जाते हैं रेखित पेशी में, अरेखित पेशी में या हृदय पेशी में या ए और बी दोनों। तो दोस्तों एक केंद्रकीय और शाखित पेशियां पाई जाती है हृदय पेशी में। हृदय पेशी एक केंद्रकीय और शाखित पेशी तंतुओं से बनी होती है, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। कपालीय गुहा का फर्श बनाने वाली अस्थि है बेसी स्पिनोइड, नेजल, पेराइटल या वोमर। तो दोस्तों कपालीय गुहा का फर्श बनाने वाली अस्थि होती है बेसी स्पिनोइड अस्थि, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। वाई आकार की अस्थि है वोमर, फीमर, टिबिया या पेराइटल। तो दोस्तों वाई आकार की अस्थि है वोमर। वोमर एक वाई आकार की अस्थि है, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। पिट्यूटरी छिद्र पाया जाता है बेसी हाइल अस्थि में, बेसी स्पिनोइड अस्थि में, एरिटिनोइड अस्थि में या पेरी स्पिनोइड अस्थि में। तो दोस्तों पिट्यूटरी छिद्र पाया जाता है बेसी स्पिनोइड अस्थि में, ध्यान रखना दोस्तों, पिट्यूटरी छिद्र बेसी स्पिनोइड अस्थि में पाया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। सेलाट्रसी का गर्त पाया जाता है बेसी हाइल में, बेसी स्पिनोइड में, मैक्सिला में या एरिटिनोइड में। तो दोस्तों सेलाट्रसी का गर्त पाया जाता है मैक्सिला में, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। ऊपरी जबड़े में अस्थियों की संख्या कितनी होती है? एक जोड़ी, सात जोड़ी, छह जोड़ी या आठ जोड़ी। तो दोस्तों ऊपरी जबड़े में अस्थियों की ऊपरी जबड़े में अस्थियों की संख्या होती है छह जोड़ी। ध्यान रखना दोस्तों, ऊपरी जबड़े में अस्थियों की कितनी संख्या होती है? छह जोड़ी होती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। ऊपरी जबड़े में इंसाइजर दांत किस अस्थि में जुड़े होते हैं? प्रीमेक्सिका प्रीमेक्सिला में, मैक्सिला में, स्क्वेमोजल में या डेंड्रीन में। तो दोस्तों प्रीमेक्सिला में इंसाइजर दांत पाए जाते हैं। ऊपरी जबड़े के प्रीमेक्सिला अस्थि में इंसाइजर दांत पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, ध्यान रखना, पूछा जा सकता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
लंबी अस्थियों के सिरे आपस में जुड़े होते हैं, पेशियों से, कंडरा से, स्नायु से या उपास्थि से। तो दोस्तों लंबी अस्थियों के सिरे आपस में जुड़े रहते हैं स्नायु के द्वारा। ओके दोस्तों, ध्यान रखना, स्नायु के द्वारा लंबी अस्थियों के सिरे आपस में जुड़े रहते हैं। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी सबसे छोटी कपाल तंत्रिका है? एब्ड्यूसेंस, ऑप्टिक, ट्रोक्लियर या फेशियल। तो दोस्तों सबसे छोटी कपाल तंत्रिका हो जाती है ट्रोक्लियर। ध्यान रखना दोस्तों, सबसे छोटी कपाल तंत्रिका है ट्रोक्लियर। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, अक्षीय कंकाल नहीं है, खोपड़ी, मेखला, पसली या कशेरुक दंड। तो दोस्तों अक्षीय कंकाल नहीं है, मेखला। मेखला एक अक्षीय कंकाल नहीं है, बाकी खोपड़ी, पसली, कशेरुक दंड ये अक्षीय कंकाल माने जाते हैं। देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न, पेशीय संकुचन की आधारभूत इकाई है कोलेजन, सार्कोमियर, पट या मायोफाइब्रिल। तो दोस्तों सार्कोमियर पेशीय संकुचन की आधारभूत इकाई मानी जाती है। सार्कोमियर होता है दो जेड रेखाओं के मध्य का भाग, पेशीय संकुचन की आधारभूत इकाई होती है। इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, श्रोणी मेखला की कप सदृश संरचना एसिटाबुलम मनुष्य की बनी होती है इलियम और इस्चियम से, इलियम, इस्चियम और प्यूबिस से, इलियम और कोटिनोइड से, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों श्रोणी मेखला की कप सदृश संरचना एसिटाबुलम बनी रहती है इलियम, इस्चियम और प्यूबिस से। ये भी ध्यान रखना दोस्तों, एसिटाबुलम बनी रहती है इलियम, इस्चियम और प्यूबिस से बनी रहती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, इंटरफ्लेंजियल जोड़ कहलाते हैं स्थिर जोड़, कब्जा जोड़, चलनशील जोड़ या सीधे जोड़। तो दोस्तों इंटरफ्लेंजियल जोड़ कब्जा जोड़ कहलाते हैं। ध्यान रखना दोस्तों, संधि पर संबंधित ये सारे जितने भी मैं प्रश्न करवा रहा हूँ ये आप ध्यान में रख लेना, इनसे बाहर आपको संधि से संबंधित प्रश्न देखने को नहीं मिलेगा। सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न एक साथ है दोस्तों, इनसे बाहर एक भी प्रश्न नहीं बनेंगे। ओके, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, हृदय की पेशियां है ऐच्छिक और रेखित, ऐच्छिक और चिकनी, अनैच्छिक और रेखित, अनैच्छिक और चिकनी। तो दोस्तों हृदय की पेशियां होती है अनैच्छिक और रेखित। ध्यान रखना दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना, इस बारे में प्रश्न पूछा जाता है। तो दोस्तों हृदय की पेशियां हो जाएगी अनैच्छिक और रेखित। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मनुष्य के शरीर के बारे में क्या सही है? क्या मनुष्य के शरीर में गर्दन में पांच कशेरुकाएं हैं, मस्तिष्क कोश चार अस्थियों का बना है, पंद्रह जोड़ी पसलियां हैं या बारह वक्षीय कशेरुकाएं हैं? तो दोस्तों इसमें डी ऑप्शन सही है। मनुष्य के शरीर के लिए ये सही है कि बारह वक्षीय कशेरुकाएं पाई जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कितनी कशेरुकाएं हो, हो जाती है? बारह कशेरुकाएं मनुष्य में पाई जाती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, पेशीय थकान निम्नलिखित में से किसके एकत्र हो जाने के कारण होती है? तो दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड, पायरुविक अम्ल, लैक्टिक अम्ल या एटीपी। तो दोस्तों पेशीय थकान हो जाती है लैक्टिक अम्ल के एकत्रित होने के कारण।
ओके दोस्तों, लैक्टिक अम्ल के एकत्रित होने के कारण हो जाने के कारण पेशीय थकान महसूस होती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, लंबी अस्थि का मध्य भाग क्या कहलाता है? डायफाइसिस, एपिफाइसिस, हाइपोफाइसिस या जाइगोफाइसिस? तो दोस्तों डायफाइसिस लंबी अस्थि का मध्य भाग कहलाता है। लंबी अस्थि का मध्य भाग क्या कहलाता है? डायफाइसिस कहलाता है दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, हर्वेसियन तंत्र में पाया जाता है तंत्रिकाएं तंतु, धमनी और शिरा, धमनी, शिरा, लिम्फ वाहिनी, तंत्रिका तंतु और कोशिकाएं या ऊतकों का खोखला केंद्र। तो दोस्तों हर्वेसियन तंत्र में धमनी, शिरा, लिम्फ वाहिनी, तंत्रिका तंतु और कोशिकाएं पाई जाती है। ये ध्यान रखना दोस्तों, हर्वेसियन तंत्र में, हर्वेसियन तंत्र में क्या क्या पाया जाता है ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, कब्जा जोड़ निम्नलिखित में से किसके मध्य पाई जाती है? ह्यूमरस और अंश मेखला के मध्य, फीमर और एसिटाबुलम के मध्य, ह्यूमरस और अल्ना के मध्य या फीमर और श्रोणी मेखला के मध्य। तो दोस्तों ह्यूमरस और ह्यूमरस और अल्ना के मध्य कब्जा जोड़ पाया जाता है। ध्यान रखना दोस्तों, ह्यूमरस और अल्ना के मध्य कब्जा जोड़ पाया जाता है। इंपॉर्टेंट कर लेना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मनुष्यों के हाथ का फ्लेंजियल सूत्र क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सी, मनुष्य के हाथ का फ्लेंजियल सूत्र होता है दो तीन तीन तीन, यानी अंगूठे में केवल दो अस्थि, बाकी चारों अंगुलियों में तीन तीन अस्थि होती है। ध्यान रखना दोस्तों, पूछा जाएगा ये। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, पेशी संकुचन के लिए जिम्मेदार रासायनिक आयन कौन सा है? कैल्शियम प्लस टू और के प्लस, एन ए प्लस और के प्लस, एन ए प्लस और सी ए प्लस टू या कैल्शियम प्लस टू और एम जी प्लस टू। तो दोस्तों पेशी संकुचन के लिए जिम्मेदार आयन है एन ए प्लस और के प्लस। ओके दोस्तों, ध्यान रखना, ये भी पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, पेशी संकुचन के दौरान होता है रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन, रासायनिक ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन, रासायनिक ऊर्जा का भौतिक ऊर्जा में परिवर्तन या यांत्रिक ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन। तो दोस्तों पेशी संकुचन के दौरान रासायनिक ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन होता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, अस्थि तथा उपास्थि में क्या अंतर है? खनिज लवण का, हर्वेसियन केनाल का, लसिका वाहिकाओं का या रुधिर वाहिकाओं का? तो दोस्तों अस्थि और उपास्थि में लसिका वाहिकाओं का अंतर होता है, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली पेशियों की संख्या कितनी है?
चार सौ नौ, चार सौ उनचालीस, छः सौ अड़तीस या छः सौ उनचालीस। तो दोस्तों पेशियों की संख्या की बात करें तो छः सौ उनचालीस पाई जाती है। मनुष्य के शरीर में छः सौ उनचालीस पेशियां पाई जाती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, सबसे कठोर पदार्थ किस में पाया जाता है? अस्थि ओसिन, काइटिन प्रोटीन, दांत इनेमल या पेशी मायोसिन। तो दोस्तों दांत का इनेमल पार्ट सर्वाधिक कठोर होता है, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से एक स्पंजी अस्थि में नहीं होता है। ओस्टियोब्लास्ट, अस्थि मज्जा, लेकुनी और केनालिकुली, केनालिकुली और हर्वेशियन नलिकाएं। तो दोस्तों स्पंज अस्थि में हर्वेशियन नलिकाएं अब्सेंट होती है। स्पंज, स्पंजी अस्थि में हर्वेशियन नलिकाएं नहीं पाई जाती हैं, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, ओबेट्यूलेटर फोरामेन किस में पाया जाता है? कपाल में, रेडियो अल्ना में, श्रोणी मेखला में या क्वाड्रेट में। तो दोस्तों ओब्ट्यूलेटर फोरामेन पाया जाता है श्रोणी मेखला में, ध्यान रखना दोस्तों, श्रोणी मेखला में ओब्ट्यूलेटर संरचना या ओब्ट्यूलेटर फोरामेन नामक संरचना पाई जाती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, आपस में कशेरुकाएं किस संरचना द्वारा जुड़ी रहती है? जाइगोफाइसिस, सेंट्रम, अनुप्रस्थ प्रवर्ध या न्यूरल चाप। तो दोस्तों आपस में कशेरुकाएं, कशेरुकाओं की संख्या होती है दोस्तों तैंतीस और कशेरुकाएं आपस में जाइगोफाइसिस नामक संरचना के द्वारा जुड़ी रहती है, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, पेशियों के बारे में गलत कथन का चयन करें। हमें गलत कथन का चयन करना है दोस्तों। पेशी एक विशेष प्रकार का ऊतक है जिसकी उत्पत्ति मेसोडर्म स्तर से होती है, ये बिल्कुल सही है दोस्तों। मेसोडर्म स्तर से पेशियों की उत्पत्ति होती है, यह सही है कथन दोस्तों। मनुष्य के भार का लगभग चालीस से पचास प्रतिशत भाग पेशियों का बना होता है दोस्तों, ये भी सत्य कथन है। नेक्स्ट है दोस्तों, पेशी में उत्तेजनशीलता, संकुचनशीलता, प्रसारी आदि गुण पाए जाते हैं, ये भी कथन पेशी के बारे में सही है दोस्तों। तो दोस्तों इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा, इनमें से एक भी कथन गलत नहीं है, तीनों कथन सत्य हैं। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, कंकाल पेशियों के बारे में गलत कथन का चयन करें। इसकी क्रियाविधि तंत्रिका तंत्र के ऐच्छिक नियंत्रण में होती है, यह कथन सही है दोस्तों। कंकाल पेशियों के बारे में गलत कथन का चयन करना है, लेकिन पहला एकदम सही है दोस्तों। ये अरेखित पेशियों के रूप में जानी जाती है, नहीं दोस्तों ये रेखित पेशियों के रूप में जानी जाती है, ये गलत कथन है दोस्तों। ये प्रमुखतया गमन क्रिया और शारीरिक मुद्रा के बदलने में सहायक है, ये भी सही है दोस्तों। ये रेखित होती है, कंकाल पेशियां रेखित होती है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर होगा बी। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, रेखित पेशियां संकुचन करती है एक्टिन तंतु के मायोसिन तंतु पर फिसलने से, मायोसिन तंतु के एक्टिन तंतु पर फिसलने से, मायोटिन मायोसिन तंतु के खींचने से या एक्टिन तंतु के खींचने से। तो दोस्तों रेखित पेशियां संकुचन करती है एक्टिन तंतु के ऊपर मायोसिन तंतु के फिसलने से। ध्यान रखना दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना। संकुचन किस कारण होता है? एक्टिन तंतुओं के मायोसिन तंतुओं पर फिसलने के कारण संकुचन की प्रक्रिया होती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मनुष्य में कितनी जोड़ी पसलियां पाई जाती है? दस, बारह, पंद्रह या सोलह? तो दोस्तों मनुष्य में बारह जोड़ी पसलियां पाई जाती है। कितनी जोड़ी? बारह जोड़ी पसलियां मनुष्य में पाई जाती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां कमजोर क्यों हो जाती है? फास्फोरस की कमी से, क्लोरीन की कमी से, कैल्शियम की कमी से या आयरन की कमी से? तो दोस्तों वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियां कमजोर हो जाती है कैल्शियम की कमी से। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा पैर की हड्डी, सॉरी कौन सी पैर की हड्डी नहीं है? नहीं है फीमर, ह्यूमरस, पटेला या टिबिया। तो दोस्तों ह्यूमरस हाथ की हड्डी है, ह्यूमरस हाथ की हड्डी है, पैर की हड्डी नहीं है। ये बाकी तीनों पैर की हड्डियां हैं दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। संकुचन में पेशीय छोटी हो जाती है, पेशियां छोटी हो जाती है, उसे क्या कहते हैं? आइसेंट्रिक, कोसेंट्रिक या आइसोसेंट्रिक या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों पेशियों के छोटे होने को आइसोसेंट्रिक कहा जाता है, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। कंकाल के वे हिस्से जो हड्डियों की तरह सख्त नहीं होते और मोड़े जा सकते हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों लिंगामेंट, उपास्थि, स्नायु, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों उपास्थि को इस नाम से जाना जाता है। हड्डियों की तरह सख्त नहीं होती है लेकिन मोड़े जाने पर उन्हें उन्हें मोड़ा जा सकता है उपास्थि को। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। कपाल तंत्र की अस्थियों में कौन सी अस्थि चलायमान है? कपाल तंत्र की अस्थियों में कौन सी अस्थि चलायमान है? फीमर, मैंडिबल, एटलस या टिबिया। तो दोस्तों मैंडिबल अस्थि चलायमान है। ओके दोस्तों ध्यान रखना, चलायमान अस्थि कौन सी है? मैंडिबल। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मेलियस हड्डी हमारे शरीर में कहाँ पाई जाती है? बाह्य कर्ण में, मध्य कर्ण में, कर्णपिन्ना में या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों मेलियस, इनकस, स्टेपीज ये तीनों हड्डियां हमारे मध्य कर्ण में पाई जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान रखना। और सबसे छोटी अस्थि कौन सी होती है पूरे शरीर की? स्टेपीज होती है दोस्तों। कौन सी होती है? स्टेपीज। ओके दोस्तों ध्यान रखना, ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
शरीर की सबसे लंबी पेशी है सोलियस, ग्रेसिलियस, ट्रिपेजियस या सार्टोरियस। तो दोस्तों मानव शरीर की सबसे लंबी पेशी है सार्टोरियस। सार्टोरियस मानव शरीर की सबसे लंबी पेशी है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। हमारे शरीर की सबसे छोटी पेशी है मेलियस, इनकस, स्टेपीडियस या सार्टोरियस। तो दोस्तों स्टेपीडियस हमारे शरीर की सबसे छोटी पेशी है। पेशी की बात करें तो सबसे छोटी पेशी है स्टेपीडियस और सार्टोरियस सबसे बड़ी पेशी है। इन दोनों को ध्यान रखना दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना, पूछा जाएगा एग्जाम में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मानव शरीर में हाइओइड अस्थि कहाँ पाई जाती है? हाइओइड अस्थि कहाँ पाई जाती है दोस्तों? वक्ष में, कुल्ला में, गर्दन में या घुटना में? तो हाइओइड अस्थि पाई जाती है दोस्तों गर्दन में। मानव शरीर के गर्दन पार्ट में, गर्दन भाग में हाइओइड अस्थि पाई जाती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। स्थापन के आधार पर पेशी तीन प्रकार की होती है जिनमें शामिल नहीं है: हृदय पेशी, तंत्रिका पेशी, कंकाल पेशी, चिकनी पेशी। तो दोस्तों तंत्रिका पेशी इनमें शामिल नहीं है, बाकी हृदय पेशी होती है, कंकाल पेशी होती है, चिकनी पेशी होती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा एक बॉल और सॉकेट जोड़ है? कोहनी का जोड़, टखना का जोड़, कंधे का जोड़ या अंगूठे का जोड़? तो दोस्तों कंधे का जोड़ एक बॉल और सॉकेट जोड़ कहलाता है, ध्यान रखना दोस्तों, पूछा जाएगा एग्जाम में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। अक्षीय कंकाल में कितनी हड्डियां होती है? 126, 80, 72 या 48? तो दोस्तों अक्षीय कंकाल में 80 हड्डियां होती है। कितनी होती है? 80 हड्डियां होती है दोस्तों, ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। पसलियां कहाँ पर जुड़ी रहती है? इलियम पर, स्केपुला पर, उरोस्थि पर या क्लेविकल पर? तो दोस्तों बारह जोड़ी पसलियां उरोस्थि या स्टर्नम भाग पर जुड़ी रहती हैं, ध्यान रखना दोस्तों, कहाँ पर जुड़ी रहती है? उरोस्थि पर जुड़ी रहती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। किस प्रकार के जोड़ किसी भी प्रकार की गति नहीं करते हैं? कब्जा जोड़ नहीं करते हैं दोस्तों, गति बिल्कुल भी नहीं होती है इनमें। कब्जा जोड़ में, रेशीय जोड़ में, साइनोवियल जोड़ में, उपास्थिमय जोड़ में। तो दोस्तों रेशीय जोड़ में किसी भी प्रकार की गति नहीं होती है। रेशीय जोड़ में किसी भी प्रकार की गति नहीं होती है। रेशीय जोड़ कहाँ पाया जाता है? खोपड़ी में। कहाँ दोस्तों? खोपड़ी, ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। ग्लिनोइड गुहा कहाँ उपस्थित होती है? श्रोणी मेखला में, खोपड़ी में, अंश मेखला में या स्टर्नम में? तो दोस्तों अंश मेखला में ग्लिनोइड गुहा पाई जाती है, ध्यान रखना दोस्तों। एक अचल संधि कहाँ पर उपस्थित होती है? उंगली में, घुटने में या हिप में या खोपड़ी में? तो दोस्तों अचल संधि या रेशेदार संधि खोपड़ी में पाई जाती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
पेशी में ऑक्सीजन को भंडारित करने वाला लाल रंग का वर्णक क्या कहलाता है? हीमोग्लोबिन, मायोग्लोबिन, मेलेनिन या मेरोमाइसिन? तो दोस्तों मायोग्लोबिन वर्णक पेशियों में ऑक्सीजन को भंडारित करता है। सर्वाधिक मायोग्लोबिन किस में पाया जाता है दोस्तों? ब्लू व्हेल में। वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, पेशियों में ऑक्सीजन को भंडारित करने वाला लाल रंग का वर्णक होता है मायोग्लोबिन। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मानव शरीर में कौन सी हड्डी किसी अन्य हड्डी से जुड़ी नहीं रहती है? ऐसी कौन सी हड्डी है जो किसी भी अन्य हड्डी से जुड़ी नहीं रहती है दोस्तों? पटेला, स्टर्नम, हाइओइड अस्थि या स्केपुला? तो दोस्तों हाइओइड अस्थि किसी अन्य हड्डी से संलग्न रही रहती है। वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, ध्यान रखना। आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। दोस्तों Biology से रिलेटेड अन्य टॉपिक वाइज प्रश्नोत्तरी के लिए मेरे YouTube channel biology with science पर विजिट करें, और क्योंकि मैंने वहाँ पर पिछले सालों में पूछे गए अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को एक टॉपिक वाइज करा रखा है दोस्तों, तो आप ज़रूर विजिट करना और चैनल को सबस्क्राइब कर लेना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँचे। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। ओके दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।